Hello everyone, good morning, नमस्कार। 13 मई 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज के जितने भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ और editorial होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पेज के साथ। सबसे पहले आज देश भर में फोर्थ फेज के इलेक्शन हो रहे हैं। लगभग 96 कॉन्स्टिट्यूएंसीज के अंदर 96 सीट पर इलेक्शंस होंगे। इसके अलावा इसके अंदर कई इंपॉर्टेंट लीडर जो इलेक्शन लड़ रहे हैं उनकी वोटिंग आज होगी। इसके बाद इलेक्शन कमीशन ने एक तरीके से कहा कि जो हीट वेव की कंडीशंस है, क्योंकि आज मौसम लगभग ठीक रहने की पॉसिबिलिटी है, तो हीट वेव को लेकर कोई भी अलर्ट या फोरकास्ट जो है वो नहीं किया गया। आपको याद होगा भारत का जो आईएमडी है, भारत का जो एक तरीके से मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, उसने ये कहा था कि इस बार मई, अप्रैल, अप्रैल, मई और जून के अंदर बेसिकली हीट वेव प्रिवेल कर सकती है और हैवी हीट वेव हो सकती है। हमने देश भर के अलग-अलग हिस्सों में इसके बारे में ऑब्जर्वेशन भी करी है कि किस तरीके से क्लाइमेट चेंजेस हो रहा है। इसके अलावा जो मानसून का फोरकास्ट है वो भी ये बताया गया कि देश भर में बारिश होगी, लेकिन बारिश का पैटर्न, वेदर पैटर्न या रेनफॉल का पैटर्न चेंज हो सकता है। एक बार ज़्यादा बारिश हो सकती है, फिर बीच में कई दिन का गैप आ सकता है, तो इस तरह का पैटर्न आपको देखने को मिल सकता है 2024 के अंदर। इसके अलावा ये फोटोग्राफ आप देख रहे हैं, ये फोटोग्राफ है बेसिकली कर्नाटका का, और कर्नाटका में वेस्टर्न घाट में एक जगह है जहाँ पर ये आ, एक तरीके से लोग इंजॉय करें क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी यहाँ पर पड़ रही है। और इसी कॉन्टेक्स्ट में एक फोटोग्राफ के थ्रू ये यहाँ पर बताया गया कि वेस्टर्न घाट का ये जो एरिया है वो इस कॉन्टेक्स्ट में आता है। अब एक, एक इंटरेस्टिंग चीज़ है जिसके बारे में हमें पढ़नी है। अगर आप मैप देखेंगे, मैं ये एन सी ई आर टी का कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लेकर आया था यहाँ पे। अगर आप वेस्टर्न घाट के बारे में बात करेंगे तो वेस्टर्न घाट जो है गुजरात से शुरू होकर यहाँ केरला तक जाएगा, केरला तक जाता है। और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर इंडिकेट होते हैं कि वेस्टर्न घाट में कई सारे स्टेट, यहाँ पर आप तमिलनाडु का एरिया भी काउंट करेंगे जिसमें गुजरात है, महाराष्ट्र है, इसके बाद गोवा है, कर्नाटका है, केरला है और तमिलनाडु, ये स्टेट जो है वेस्टर्न घाट में आते हैं। आपके लिए एक सवाल अब ये है, वेस्टर्न घाट में ना कई सारी माउंटेन रेंज है, कई सारी माउंटेन पीक है और कई इंपॉर्टेंट हिल्स है। तो जो भी इम्पोर्टेंट रेंज, पीक या हिल्स है वेस्टर्न घाट में, उनके बारे में आप ज़रूर नीचे कमेंट करेंगे और उसके सामने किस स्टेट के अंदर ये लोकेटेड है ये भी आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर फ़िलिस्तीन, इज़राइल या गाज़ा और आ, के अंदर एक तरीके से हमास और इज़राइल का जो वॉर चल रहा है, उसी कॉन्टेक्स्ट में रफ़ा एक जगह है, रफ़ा क्रॉसिंग जिसको बोला जाता है, जो इजिप्ट बॉर्डर पर आपको देखने को मिलेगी। उसमें कई सारे लोग और भी फ्ली कर रहे हैं क्योंकि इसराइल ने एवैक्यूएशन ऑर्डर रिलीज़ किया है कि हम स्ट्राइक डाउन करेंगे। उम्मीद ये थी कि इसराइल और हमास के बीच में कोई डील हो सकती है और डील में जो इसराइल ने सॉरी हमास ने इसराइल के जो नागरिक होस्टेजेस के रूप में रखे उनको रिलीज़ करने के बारे में, और दूसरा इसराइल इसके बदले में एक सीज़ फायर के बारे में सोचेगा। तो उस तरह का कोई भी ऑपरेशन फ़िलहाल इस पर्टिकुलर एरिया में आपको दिखाई नहीं देगा और कंटिन्यू वहाँ पर अटैक्स है, यानी ये वॉर जो है वो कंटिन्यू है। ये वाली जो न्यूज़ है, आ, भारत लगभग दो करोड़ पर किलोमीटर रोड डेवलपमेंट में लगाएगा चाइना बॉर्डर पर। तो इस न्यूज़ को हम लोग स्पेसिफिक पढ़ेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। वाइब्रेंट विलेज एक तरीके से कैंपेन या स्कीम जो है उसके अंडर ही आती है। इसके अलावा अगर आप बीच के कुछ पेजेस के बारे में बात करेंगे तो ये मोस्टली पॉलिटिकल न्यूज़ ही आपको नज़र आएगी, यानी यहाँ पर बेसिक न्यूज़ नहीं है लेकिन पॉलिटिकल न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद पेज नंबर थ्री पर अगर हम बात करें, एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ है। आ, देश में ना शिवकाशी बहुत फेमस है फायर क्रैकर्स के लिए और तमिलनाडु की इम्पोर्टेंट इनिशिएटिव, यहाँ पर कई बार एक्सीडेंट भी होते हैं, एक्सीडेंट की वजह से कई सारे लोग मारे भी जाते हैं। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में अभी यहाँ पर एक एक्सीडेंट हुआ जिसकी वजह से एक्सप्लोजन हो गया, जिसकी वजह से दस लोग मारे गए। इसके बाद एक इन्वेस्टिगेशन होता है और इन्वेस्टिगेशन में पाया गया कि बहुत सारे वॉयलेशन यहाँ पर सेफ्टी नॉर्म्स के देखने को मिले, जिसमें एक्सप्लोजन के अंदर जो दस लोग मारे गए थे, ये पाया गया कि एक फायर वर्क यूनिट में मल्टीपल पर्सन काम करते हैं, हाई स्टॉकिंग रखते हैं क्वांटिटी ऑफ केमिकल्स की, और डिप्लॉयमेंट ऑफ एक लिमिट से ज़्यादा, जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा और जितनी परमिटेबल लिमिट है उससे ज़्यादा वर्कर्स को ये काम देते हैं। यानी हाईली वायलेशन हुआ है रूल्स एंड रेगुलेशन का, जिसकी वजह से एक्सीडेंट हुआ है। इसके बाद ये बताया गया क्योंकि एरियल फायर क्रैक जो फायर वर्क मैन्युफैक्चर किया जाता है उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर के बिना प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, सेफ्टी फीचर्स नहीं है, और इनके अलावा भी जो मोस्ट कॉमन और डेंजरस वायलेशन है फायर क्रैकर बनाने में आउटसाइड द वर्क शेड में, ये ट्रीज़ के नीचे बनाने शुरू कर देते हैं। अगर आप केमिकल को एक लिमिट से ज़्यादा, एक क्वांटिटी से ज़्यादा स्टॉक करेंगे तो वो डेफिनेटली उसका मैग्नीट्यूड इम्पैक्ट का ज़्यादा होगा, और ये केमिकल जो है आउटसाइड द वर्क शेड में रखे जाते हैं, जिसके कास्केडिंग इफेक्ट होंगे और आ, ये डैमेज करेंगे बहुत सारे एरिया को, राइट। इसके अलावा फायर वर्क यूनिट जो है ये एक इम्पोर्ट, देखो लोगों को रोज़गार दे रही है उसमें डाउट नहीं है, लेकिन रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करना बहुत इंपॉर्टेंट है और कोई भी व्यक्ति इस रूल एंड रेगुलेशन के दायरे से बच नहीं सकता। इसके अलावा आ, ये बताया गया कि ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है जिसमें फोरमैन एंड वर्कर्स और ओनर्स उन सबको ट्रेन किया जाता है। ट्रेनिंग प्रोग्राम में बड़ी संख्या में लोग ये पार्टिसिपेट नहीं कर रहे, जिसमें सेफ्टी एंड हेल्थ पर बात की बातचीत होने वाली थी, उसके कॉन्टेक्स्ट में डिस्कस नहीं हुआ। मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस को लेकर डिस्कस किया जाता है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में जो इश्यूज आए हैं, पहला एक तो आ, इनका जो मैन्युफैक्चरिंग है या केमिकल को होल्ड करने की जो कैपेसिटी है उस लिमिट से ज़्यादा केमिकल को होल्ड करते हैं। दूसरा, एक लिमिट से ज़्यादा, परमिटेबल लिमिट से ज़्यादा लोगों को रोज़गार या एक तरीके से लोगों को डिप्लॉय करते हैं। और थर्ड एंड इम्पोर्टेंट, इनके पास प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है इस तरह के केमिकल्स को होल्ड करने का, जिसकी वजह से एक्सप्लोजन होता है और बड़ी संख्या में लोग मारे जाते हैं। ये पहली बार नहीं हुआ, ये कंटिन्यू हमें देखने को मिल रहा है। इसके बाद यहाँ पर राइट हैंड साइड में एक छोटी सी न्यूज़ है, बर्ड फ्लू आउटब्रेक देखने को मिला केरला के अंदर। पहली बार नहीं है कि हमें आउटब्रेक दे, आउटब्रेक देखने को मिला, ये ऑब्जर्व किया गया है डक फार्म के अंदर। ये कंफर्म किया गया National Institute of High Security Animal Disease Bhopal के द्वारा सैंपल्स लिए गए थे केरला में, राइट। तो 150 डक्स में एक तरीके से पॉजिटिव पाया गया है कि इनके अंदर बर्ड फ्लू जो है वो देखने को मिल रहा है। इसके बाद पेज नंबर फोर, ये इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बताया गया कि भारत सरकार चाइना बॉर्डर पर जो है वो दो करोड़ पर किलोमीटर के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करने वाली है रोड बनाने में। ये वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है और होम मिनिस्ट्री ने इसके लिए वन वन थ्री, एक सौ तेरह रोड सैंक्शन किए हैं अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम में, ताकि कनेक्टिविटी इंप्रूवमेंट किए जा सके इन एरियाज़ के अंदर। गवर्नमेंट स्पेंड करेगी लगभग दो करोड़ रुपए अप्रोक्सीमेटली, उससे ज़्यादा कि हर एक किलोमीटर को तैयार करने में। चाइना बॉर्डर के आसपास उत्तराखंड और सिक्किम के अंदर वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम स्कीम के तहत, ठीक है। पिछले पाँच महीनों में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने सैंक्शन किए हैं one one three roads under the V V P यानी वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम, जो अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम के अंदर है, जो कनेक्टिविटी को इम्प्रूवमेंट करेगा। और 105 रोड जो है वो सैंक्शन किए गए अरुणाचल प्रदेश के अंदर, फाइव रोड उत्तराखंड के अंदर और, और थ्री रोड जो है सिक्किम के अंदर। इनमें सबसे ज़्यादा यानी अरुणाचल प्रदेश के अंदर अप्रूव किए गए हैं। इसके अलावा 168 विलेजेज ऐसे हैं जो चाइना के साथ बॉर्डर लगते हैं, लेकिन वहाँ पर रोड कनेक्टिविटी नहीं है। अगर आप मिनिस्ट्री की रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग देखेंगे तो 43.96 किलोमीटर रोड की जो कॉस्ट बनी है वो 119 करोड़ के आसपास, यानी दो से लेकर तीन करोड़ के बीच में हर किलोमीटर को बनाने में रोड एक तरीके से खर्चा आ रहा है, कॉस्ट लग रही है।
इसके अलावा अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में, मिनिस्ट्री ने स्टेट गवर्नमेंट को ये कहा है कि जो भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी होगी उसको जीपीएस इंस्टॉल करके प्रॉपर मॉनिटर किया जाए, व्हीकल को ट्रैकिंग डिवाइस के थ्रू एक तरीके से डिस्कस किया जाए या उसके बारे में डेटा जो है वो तैयार किया जाए। जीपीएस इंस्टॉलेशन करना ये की मशीनरीज के अंदर, इक्विपमेंट के अंदर ये इंपॉर्टेंट है। और यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है वीवीपी प्रोग्राम को 15 फरवरी 2023 को, जिसमें दो हज़ार नौ सौ सड़सठ, two thousand nine hundred sixty seven, approximately three thousand villages cover किए जाएंगे अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड और लद्दाख में। ये वीवीपी प्रोग्राम का जो मेन इनिशिएटिव है, पहला तो माइग्रेशन को एक तरीके से रोक रहा है। बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर रहते थे लेकिन बेसिक फैसिलिटी होने न होने की वजह से लोग यहाँ से माइग्रेट करके, ये एक सबसे बड़ा एम है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर की रिपोर्ट ये बोलती है कि मार्च 2023 को उन्होंने जो टेबल किया कि लोगों को मोटिवेट करेंगे कि यहीं पर रहे और इंटेलिजेंस की तरह काम करें कि यहाँ पर बॉर्डर एरिया में जो भी घटनाएं हो रही है उसके बारे में अपडेट करें सरकार को। 68% टोटल विलेजेस जो है वो कवर किए जाएंगे फर्स्ट फेज़ में, जिसमें अरुणाचल प्रदेश का एक बड़ा हिस्सा होगा। सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, उत्तराखंड, इन सब में भी ये विलेजेस जो है कवर किए जाएंगे। अड़तालीस सौ करोड़ रुपया इसके लिए एलोकेट किया गया था 2023, 24, 25, 26 के अंदर। इसमें दो लगभग ढाई हज़ार करोड़ रुपए तो लगेंगे केवल रोड कंस्ट्रक्शंस के अंदर। ये इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसके ठीक अपोजिट चाइना जो है वो एक्सपेंड कर रहा है मॉडल विलेजेस की चेन को, जिसको जियाकोंग के बोला जाता है, यानी मॉडरेटली प्रॉस्परस विलेज, जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ठीक राइट हैंड साइड में आपको देखने को मिलेगा। उसके ठीक लेफ्ट हैंड साइड भारत भी अपने विलेजेस को प्रमोट कर रहा है, जिसमें उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश का जो एरिया है वो आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद यहाँ पर एक पैनल के बारे में डिस्कस किया जा रहा है और ये पैनल है मेघालय के अंदर रेट माइनिंग को लेकर। ये जो छोटी-छोटी लेकिन इम्पोर्टेंट माइनिंग आपको देखने को मिलेगी, कोल माइनिंग, इनकी शेप जो है वो रेट माइनिंग की तरह नज़र आती है। इन रेट माइनिंग को लेकर क्या कंसर्न है उसके बारे में बताया गया है। एक वन मेंबर की पैनल बनाया गया था हाई कोर्ट ऑफ मेघालय के द्वारा, ताकि कोल रिलेटेड इश्यूज़ को हम लोग एक तरीके से एनालिसिस कर पाएँ, हैंडल कैसे करें। जैसे आ, क्योंकि एनवायरनमेंट डैमेज के मामले में बहुत ही कम प्रोग्रेस यहाँ पर हुई है। Rat hole coal mining industry जो मेघालय के अंदर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है। जस्टिस बृजेंद्र प्रसाद, इन्होंने एक तरीके से रिपोर्ट में बताया कि Meghalaya environment protection and restoration fund का बहुत ही कम यूटिलाइजेशन हुआ है। इसके अलावा एक तरीके से प्रोजेक्ट सैंक्शन हुए लेकिन उसमें पैसा यूज़ नहीं हो रहा है। हाई कोर्ट ने अपॉइंट किया था इनको एज ए पैनल मेंबर और ये सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन है, नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल की जो डायरेक्शन है जिसमें 2014 में ही यहाँ पर कहा गया था कि डेंजरस और हेजडियस रैट होल माइनिंग को इमीडिएटली बंद किया जाना चाहिए। रैट होल माइनिंग जो है ये इन्वॉल्व करते कि आप टनल्स को डिग करते हैं जिसमें बिल्कुल छोटी छोटी जगह पर जिसमें आप कोयले को एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं। 22 इंटरिम रिपोर्ट सबमिट की गई कोर्ट के अंदर लास्ट वीक और पैनल ये बोल रहा है कि नेसेसरी स्टेप हमें लेने पड़ेंगे ताकि जितने भी डिपार्टमेंट कंसर्न है माइनिंग अफेक्टेड एरिया के अंदर, इकोलॉजी जो मेघालय के अंदर है उसमें रिस्टोर कर पाएँ और इसमें सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के साथ कोऑर्डिनेशन करना भी इम्पोर्टेंट है। ये बोला गया कि जो लोग आसपास रह रहे हैं माइंस के आसपास, जिसको जिनमें से मोस्टली अबंडन करे किए गए हैं, ये कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू कर रहे हैं क्योंकि इनमें बहुत सारे सफ़र कर रहे हैं एसिड माइन ड्रेनेज जो होता है इसकी वजह से, और माइन पिट जो है वो अभी भी इनको बंद नहीं किया गया है। कमेटी ने कहा कि एक ऑडिटिंग होना चाहिए जो कोल यूज़ किया जाता है इस पूरे एरिया के अंदर, जो एक तरीके से पावर प्लांट्स या सीमेंट फैक्ट्रीज़ के अंदर, यानी एक ऑडिटिंग इसमें ज़रूरी है। और ये पैनल ने रिकमेंडेशन ये भी किया कि हमें ड्रोन सर्वे कंडक्ट करना पड़ेगा कि कोल को इलीगली कोई अगर माइन कर रहा है तो उसके बारे में प्रॉपर डिटेल हो, यानी कंप्लीशन ऑफ ट्रांसपोर्टेशन होना चाहिए कि उसको रीअसेस करना, रीवेरीफाई करना, ताकि देश में अगर कोल इंडिया रिलेटेड कोई डेजिग्नेटेड डिपोज है उसको हम लोग एनालिसिस कर पाएँ। इसके ठीक नीचे भारत और चाइना के बायलेटरल रिलेशन को लेकर हमारे जो आ, एक तरीके से फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर, उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट बात बताई है। उन्होंने कहा कि चाइना जैसे नेबर के साथ हमें कम्पिटिट करना सीखना होगा। इंडिया की डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग और ओवरऑल करना इकोनॉमी को, ये एक इंपॉर्टेंट रिसोर्स की तरह प्रोवाइड करता है कि हमारी फॉरेन पॉलिसी एक, एक इम्पोर्टेंट इन्फ्लुएंस रखती ग्लोबली, और चाइना के साथ कम्पिटिट अगर हम करेंगे इकोनॉमिक फ्रंट पर तो ये गेम चेंजर होगा। रिसेंटली एक इंटरव्यू के अंदर आ, हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब ने कहा कि under the leadership of prime minister हमने फोकस किया है काफ़ी ज़्यादा डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट पर 2014 से, और उन्होंने सजेस्ट किया कि देखो आज के टाइम पे हम लोग मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर और एक्सपेंड करना पड़ेगा। इंडिया और चाइना के ट्रेड की अगर हम बात करें, भले ही हमारा बॉर्डर डिस्प्यूट हो, लेकिन भारत और चाइना का ट्रेड अच्छा खासा है। अराउंड 125 बिलियन डॉलर का आसपास ट्रेड है, जिसमें से इंपोर्ट हम ज़्यादा कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं, तो ये कंसर्न है। अगर हम डोमेस्टिक लेवल पर मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देंगे, जिसमें इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, इंटरनेशनल रिलेशन, ये कम्पिटिटिव आपको नज़र आएंगे। चाइना के साथ हमें कम्पिटिट करने को सीखना ही पड़ेगा और आ, ये एक टाइम टेकिंग प्रोसेस होगा। ऐसा नहीं कि भाई हम एक दिन में चाइना के साथ जो डिपेंडेंसी उसको रिड्यूस कर देंगे। सेल्फ रिलायंट इंडिया, आत्मनिर्भर भारत जो एक अभियान है, ये केवल पॉलिटिकल कैंपेन नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट अगर आप इसको डेप्थ में समझेंगे, क्योंकि भारत अगर अपने डेफिसिट को कम कर पाएगा, जैसे चाइना के साथ हम ट्रेड कर रहे हैं तो भाई डेढ़ सौ बिलियन डॉलर का, one twenty five billion dollar का, उसमें इंपोर्ट ज़्यादा कर रही है, यानी हमारी डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा है। आपने एक तरीके से पेजेस पर कई बार सोशल मीडिया पर एक डिबेट देखी होगी कि हमें चाइनीज़ प्रोडक्ट का बॉयकॉट कर देना चाहिए। चाइनीज़ प्रोडक्ट का बॉयकॉट करना सॉल्यूशन नहीं है। रीज़न क्या है कि हम लोग चाइना से चीज़ें मंगवा रहे हैं, चाइना वाले हमसे बहुत ही कम मंगवा रहे हैं, तो इसका मतलब ये होगा कि बायकॉट करने से बेटर सबसे पहले क्या है कि हमें डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज़ को प्रमोट करना पड़ेगा, प्रोडक्ट को अवेलेबल करवाना पड़ेगा ताकि लोकल इंडस्ट्री उसको सपोर्ट करे, यानी अल्टरनेट ढूंढना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि भाई आपने इमीडिएटली कहा कि हम सोलर पैनल नहीं मंगवाएंगे चाइना, चाइना से, लेकिन जब तक आपके पास अल्टरनेट नहीं है, जब तक आप देश में खुद मैन्युफैक्चर नहीं करेंगे चीज़ें, तब तक ये चीज़ें इतना इजी नहीं है। बायकॉट करना से सॉल्यूशन नहीं हो जाता, ये एक इम्पोर्टेंट डिस्कशन है। इसके बाद अगर हम बात करें, हम जाएंगे सीधा editorial वाले पेज में। editorial में दो छोटे-छोटे डेटा एनालिटिकल टाइप के आर्टिकल हैं और पहला आर्टिकल है मोडेस्ट रीबाउंड करके टाइटल दिया गया है। ये देश में मंथली जो डेटा रिलीज़ किया जाता है उसमें से एक है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। मैंने कई बार डिस्कस किया कि कोर इंडस्ट्री का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। कोर इंडस्ट्री यानी वो इंडस्ट्री जो देश भर के टोटल इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में लगभग 40% का रोल प्ले करती है, और उसी इंडस्ट्रियल आउटपुट को यहाँ पर इन्होंने एनालिसिस किया है कि इंडिया का जो फैक्ट्री आउटपुट की ग्रोथ है ये 4.9% स्लो रही है मार्च के कंपेयर, मार्च के अंदर, और फरवरी के अंदर ये 5.6% थी। मैं एक चीज़ आपको रिपीट कर दूं, ये जो डेटा यहाँ पर दिया गया है कि 4.9, 5.6, that is not necessary. Monthly data आपके लिए और हमारे लिए बिल्कुल रिलेवेंट नहीं है। आप एनुअल डेटा को ऑब्जर्वेशन करिए, क्या इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन रहा, क्या कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का डेटा रहा, क्या होलसेल प्राइस इंडेक्स का डेटा रहा, वो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इन्होंने कहा कि एक बेस इफेक्ट का एक इम्पैक्ट पड़ा है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का। बेस इफेक्ट क्या है, मान लेते हैं कि आ, हमारा जो एक तरीके से प्रॉफिट है 100 पे हमने इम्प्रूवमेंट किया 10%, तो एक्चुअल में 10% इम्प्रूवमेंट दिखाएगा। लेकिन मान लेते हैं कि हमने पिछले महीने वो जो नेगेटिवली ग्रोथ कर गया 10% माइनस हो गया, तो 90 पे अगर आप 10% की ग्रोथ रेट शो करेंगे तो एक्चुअल ग्रोथ तो माइनस वन पॉइंट हुई कि भाई नब्बे का अगर आप दस परसेंट निकालेंगे तो नाइन होगा, तो नब्बे प्लस नाइन नाइन्टी नाइन हुआ। तो एक्चुअल ग्रोथ जो है वो आ, नहीं हुई है, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन में as compare to previous year base effect वो ग्रोथ हुई है। तो ये बेस इफेक्ट का मतलब एक पर्टिकुलर डेटा आपने मान लिया, इसके ऊपर कितना इम्पैक्ट पड़ रहा है उसको एनालिसिस किया जाता है। इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन जो है वो श्रिंक कर गया, ये सारी चीज़ें। नेशनल नेशनल स्टेटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा जो डेटा रिलीज़ किया गया जीडीपी के एस्टिमेशंस के आसपास, ये बताया कि इसमें फाइव पॉइंट एट परसेंट जो है रह सकती है जो इस मंथ का डेटा है। और अगर आप इसके अंदर माइनिंग को देखेंगे, मैन्युफैक्चरिंग को देखेंगे, कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट देखने को ज़रूर मिला है। अगर आप ओवरऑल इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करते हैं, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट इकोनॉमी के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है। इकोनॉमी का एक ग्रोथ इंजन की तरह उसको ट्रीट किया जाता है, कंजप्शन सिग्नल्स को क्रिटिकल बनाता है और बहुत ही कम कंफर्ट की तरह हम देखते हैं कि लगातार दूसरे साल बहुत ही कम कंफर्ट के साथ वो आगे बढ़ा है। प्रोडक्शन ऑफ कंज्यूमर ड्यूरेबल हो और जो ग्रोथ का सिनेरियो रहा है, अगर आप प्री कोविड लेवल से अवर नॉर्मल मानसून के बारे में सोचेंगे तो रूरल डिमांड कहीं ना कहीं डेंट हुई है और देश भर में इरेटिक रेनफॉल, ये जो रेनफॉल का पैटर्न चेंज हुआ है ये सबसे बड़ा दिक्कत कर रहा है। क्रेडिट कंडीशन को टफ बनाना हो अर्बन कंजप्शन के अंदर, तो ये कुछ चीज़ें जिसकी वजह से इकोनॉमी या इंडस्ट्रियल रीबाउंड या एक तरीके से रीग्रो करने में कहीं ना कहीं चैलेंजेस है। इकोनॉमिस्ट स्ट्रेस कर रहे हैं कि हमें कंजप्शन रिकवरी जो पेंडेमिक के बाद हुई है वो ठीक है, लेकिन हमें डिमांड को बढ़ाना पड़ेगा सर्विसेज के अंदर और हमें अपर इनकम हाउस होल्ड्स के अंदर एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे, जॉब क्रिएट करनी पड़ेगी रियल वेज ग्रोथ के अंदर और हमें एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड जो एक तरीके से जनरेशन करना पड़ेगा। कंसर्न is कि हमारा एम्प्लॉयमेंट इंटेंसिव मैन्युफैक्चरिंग सेगमेंट जो है, जैसे कपड़े के अंदर या टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर काफ़ी संख्या में लोग काम करते हैं, इसके अलावा कंप्यूटर एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में है, फर्नीचर एंड लेदर प्रोडक्ट के अंदर है, तो ये कहीं ना कहीं कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, इसके अंदर कम हुआ। तो आईआईपी का डेटा ये शो करता है कि एक मोमेंटम तो है, लेकिन इस मोमेंटम को कंटिन्यू करना हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज है। नेक्स्ट गवर्नमेंट जो बनेगी, अभी फॉर्म होगी, इसको प्रायोरिटाइज करना चाहिए, एड्रेस करना चाहिए ब्रॉडर चैलेंजेस को जो हॉन्ट करते हैं, हेजिटेंट करते हैं कंज्यूमर्स को, रिवाइव करते हैं प्लेटफॉर्म को इन्वेस्टर्स के कॉन्टेक्स्ट में, ताकि इस कंसर्न को फ्रीली हम लोग जो है वो रिजोल्व कर पाएँ। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में जो मैन्युफैक्चरिंग एक स्टेज सेट कर रहा है, यानी हमें अगर रोज़गार जनरेट करने, इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना, तो इस सेक्टर को और ज़्यादा आपको ग्रो करना पड़ेगा ताकि ओवरऑल एक तरीके से सॉल्यूशन निकले और इम्प्रूवमेंट करे हमारा इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। देश में पोल प्रोमिसेस जो डिस्कस किए जाते हैं अफोर्डेबल हाउसिंग को लेकर, उसके बारे में क्या ओपिनियन है, तो ये आर्टिकल उसी के बारे में बात करता है। 2012 में सरकार की एक रिपोर्ट आती है जिसमें बताया गया कि 18.78 मिलियन जो है हमें हाउसेज की रिक्वायरमेंट होगी ताकि हाउसिंग डिमांड को हम लोग कैटर कर पाएँ। भाई हमें लगभग लगभग 19 मिलियन, इसका सीधा मतलब होता है अगर आप इसको 10 से गुना करेंगे तो 190 लाख घरों की रिक्वायरमेंट होगी अगर हमें डिमांड को कंप्लीट करना है। 2012 की रिपोर्ट है। 2015 से 2022 के बीच में एक स्कीम लॉन्च होती है हाउसिंग फॉर ऑल स्कीम करके, जो लॉन्च की गई नई सरकार के द्वारा। इसमें दो विंग है, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन। I think इसको अब एक्सपेंड कर दिया गया 24-25 तक, I am not sure about it. इसके अलावा इसके अंदर स्टेट को कहा गया कि ये भी अपने हाउसिंग, खुद की हाउसिंग स्कीम भी इंट्रोड्यूस करें, और आंध्र प्रदेश ने एक स्कीम यहाँ पर लॉन्च करी और ये आई थिंक तेलुगु नेम दिया गया है, एन पी आई इसको बोला जा सकता है, ठीक है। तो ये स्कीम इन्होंने लॉन्च करी। तो अलग-अलग राज्य सरकारों को भी इनिशिएट लेने के लिए कहा गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तो स्कीम है, लेकिन आप भी अपने अपने स्टेट में स्कीम्स को लॉन्च करें ताकि इम्प्लीमेंटेशन किया जा सके इन स्कीम्स के बारे में, ठीक है। इसके अलावा आ, क्योंकि इकोनॉमी में आज स्पेसिफिक नहीं आता, मंडे है तो रिव्यू के जो एडवर्टाइजमेंट्स है वो आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं। वर्ल्ड अफेयर में दुनिया में इस टाइम पे क्या चल रहा है, तो छोटी-छोटी लेकिन इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। फॉर एग्जांपल, दुनिया का पहला इंसान जिसमें पिग से किडनी ट्रांसप्लांटेशन किया गया था वो उसकी डेथ हो गई, यानी उसके जो सर्वाइव नहीं कर पाया है। या एनिमल से ह्यूमन के अंदर जो ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के जो रिसर्च चल रहा है वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल यहाँ पर नहीं हुआ है। इंडोनेशिया के अंदर हैवी फ्लड देखने को मिली और इनमें एक माउंट मेरापी करके एक तरीके से वोल्केनो है, उसका लावा होने की वजह से फ्लैश फ्लड देखने को मिली और इम्पैक्ट वहाँ पर पड़ा। इसके अलावा गाज़ा के अंदर हमास और इसराइल का वॉर कंटिन्यू है, नंबर ऑफ जो लोग इसमें मारे गए हैं वो कंटिन्यू बढ़ रहे हैं। साउथ कोरिया ने डिसाइड किया कि वो सेवन बिलियन डॉलर का एक एड पैकेज देगा चिप इंडस्ट्री को, चिप इंडस्ट्री को, या जो सेमीकंडक्टर आप बोल सकते हैं। सेमीकंडक्टर का दो सेक्टर के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, एक है इलेक्ट्रॉनिक्स, दूसरा है ऑटोमोबाइल, यानी जो गाड़ियाँ होती है, राइट, ये बनाने में साउथ कोरिया सेट ने सेटअप किया है कि भाई सात बिलियन डॉलर का सपोर्ट पैकेज देगा ताकि देश के अंदर क्रिटिकल सेमीकंडक्टर सेक्टर का यूज़ किया जा सके। ये इनिशिएटिव फॉलो करता है वर्ल्ड की लार्जेस्ट चिप सेंटर जो 240 बिलियन डॉलर की प्राइवेट इन्वेस्टमेंट के साथ, जिसमें प्राइमरली सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स को ये फंड जो है वो दिया जाएगा। गवर्नमेंट ने प्रिपेयर किया कि एक असिस्टेंट पैकेज होगा जिसमें 10 trillion dollar won approximately 7.2 billion dollar का सपोर्ट होगा, जिसके अंदर जो कंपनी होगी, जो चिप इंडस्ट्रीज़ है, उसको बनाने में मदद मिलेगी। पार्टनरशिप की जाएगी कि 7.2 बिलियन डॉलर का एक पैकेज होगा जो क्रिएट किया जाएगा न्यू फंड फाइनेंस के द्वारा, फंड के द्वारा, और इसमें प्राइवेट पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को पैसा दिया जाएगा। ये पाया जाता है कि एशिया की फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी का एम है कि ये सिक्स की टेक्नोलॉजीज़ के अंदर हाईली इन्वेस्ट करें, जिसमें चिप बनाने में हो, डिस्प्ले में हो, बैटरीज में हो। ये कुछ एरियाज जिसके अंदर साउथ कोरिया काफ़ी ज़्यादा एक्टिवली रोल प्ले कर रहा है। इसके बाद नेक्स्ट पेज पे एक कंट्री है जिसका नाम है युगांडा कर कर, वहाँ पर sickle cell anaemia, sickle cell के जो केसेस हैं वो कहीं ना कहीं रिकवर कर रहे हैं और पेशेंट रिकवर कर रहे हैं। सिकल सेल एक क्या है बेसिकली, एक ग्रुप ऑफ इनहेरिटेड डिसऑर्डर्स है जिसके अंदर रेड ब्लड सेल जो है वो हार्ड हो जाती हैं, स्टिकी हो जाती हैं और ये क्रिसेंट शेप ले लेते हैं। इसका सीधा मतलब ये होता है कि ये फ्लो ब्लो ब्लड को जो कहीं ना कहीं चैलेंज करते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा पेन हो सकता है, ऑर्गन डैमेज हो सकता है और दूसरे कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकते हैं। तो ये आ, इसकी वजह से क्या होता है कि अगर ये पता चल जाए कि उनकी वाइफ को, उनके बच्चों को सिकल सेल एनीमिया है, तो वहाँ पर लोग अपने पार्टनर को नेगलेक्ट कर देते हैं, छोड़ देते हैं, डाइवोर्स दे देते हैं। इस तरह की घटनाएं भी देखने को मिली है। युगांडा के बारे में बात है, थोड़ा सा ज्योग्राफिकली अगर आप देखेंगे तो कई सारी कंट्री से बाउंड्री शेयर करेगा, जिसमें Tanzania, Democratic Republic of Congo, Kenya, South Sudan और एक और कंट्री आपको देखने को मिलेगी रवांडा, राइट। इसके अलावा लेक विक्टोरिया। रवांडा के बारे में फिर रिपीट कर दूं, ये वो, वो कंट्री है जो यूके, यूनाइटेड किंगडम के कॉन्टेक्स्ट में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थी। क्यों न्यूज़ में थी? क्योंकि आ, जो इलीगल इमिग्रेशन हो रहा है बेसिकली इंग्लिश चैनल के थ्रू, उन लोगों को डिपोर्ट करना था, एक डील इनको की गई और उसके बदले में रवांडा को कुछ पैसे जो है वो दिए जाएंगे। ठीक इक्वेटर पर एक कंट्री जो है आपको देखने को मिलेगी। तो आज के the Hindu newspaper analysis में फ़िलहाल इतना ही, और एक जो सवाल पूछा गया कोशिश करिए आप सब उसका आंसर ज़रूर करें और उसके बारे में ज़रूर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए। Thank you all, जय हिंद।